है आपका हमारे यूट्यूब चैनल krishitutorials में। आज हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं BSc AG fourth semester का एक सब्जेक्ट है crop production technology rabi crop. इसके अंतर्गत सबसे पहला Lecture Wheat के बारे में। आज हम लोग wheat के बारे में देखेंगे कि इसकी कल्टीवेशन प्रैक्टिस क्या है, ओरिजिन क्या है, जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है, बायोलॉजिकल कैरेक्टर्स क्या हैं, साथ में इसके कल्चरल प्रैक्टिसेस क्या क्या हैं, अन्य चीज़ें जितनी भी चीज़ें, हार्वेस्टिंग, यील्ड के साथ साथ इसका सीड रेट और चीज़ें जो चीज़ होती हैं, हम लोग सभी कुछ आज इस टॉपिक में चेक करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करेंगे इस टॉपिक को। लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर वीडियो आपको लास्ट तक देखिएगा, अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ ज़रूर लाइक करिएगा और शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा आपसे जुड़ सकें। तो चलिए आइए टॉपिक पे चलते हैं हम लोग। तो स्टूडेंट, जैसा कि टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम लोग सबसे पहले देखेंगे कि इसका बोटेनिकल नेम। तो इसका बोटेनिकल नेम होता है ट्रिटिकम एस्टिवम। यहाँ पर दिखाया गया है ट्रिटिकम स्पीसीज, जैसा कि स्क्रीन पर दिख रहा है, क्योंकि इस ट्रिटिकम के अनेक स्पीसीज हैं जो हम लोग पढ़ने हैं। साथ में इसका जो फैमिली है वो है ग्रेमिनी। ग्रेमिनी मतलब ये जितने भी अनाज वाली फसलों में आता है उसमें आता है। अनाज मतलब जितने भी कोर्स ग्रेन्स वाले फसल्स में हैं उसके अंतर्गत आता है। इस ग्रेमिनी का नाम पहले से पोएसी भी था। क्या? पोएसी ग्रेमिनी फैमिली के अंतर्गत आता है। अब इसके हम ओरिजिन की बात करें तो इसकी ओरिजिन साउथ वेस्ट एशिया मानी जाती है, दक्षिणी पश्चिमी एशिया इसका ओरिजिन माना जाता है। ओके, तो आगे हम लोग देखते हैं इसके इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस के बारे में, इसका मतलब कि आर्थिक महत्व क्या-क्या है। तो सबसे पहले इसको कॉमनली जो मतलब कि देहाती भाषा में है इसको गेहूं के नाम से जानते हैं, और ये भोजन के लिए पूरे विश्व में मुख्य रूप से उगाई जाती है, मुख्य रूप से हमारे लिए भोजन के रूप में उगाई जाती है। और ये भोजन में विश्व में दूसरे नंबर पर क्रॉप है। क्या? राइस के बाद यही एक क्रॉप है जो कि मतलब सबसे ज़्यादा भोजन के रूप में उपयोग की जाती है। उसके साथ इसके जो दाने हैं इसके या फिर भूसा जो है, भूसा को हम लोग कैटल को फॉडर के रूप में देते हैं। जो इसका एक्सक्रेट मटेरियल बचता है खेतों में उसे भूसा बनाकर हम लोग कैटल्स को खिलाते हैं। इसका जो सीरियल्स है इसमें अनेक प्रकार के न्यूट्रिटिव वैल्यू पाए जाते हैं, जैसे कि इसमें प्रोटीन पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है और अनेक प्रकार के न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। अन्य सीरियल्स की अपेक्षा बहुत अच्छे इसमें पाए जाते हैं। तो स्टूडेंट्स देखते हैं हम लोग कि इसमें कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। तो पहला न्यूट्रिएंट्स जो है वह है इसमें कार्बोहाइड्रेट जो कि 60-70 परसेंट पाया जाता है और 8 से 15 परसेंट तक प्रोटीन पाया जाता है जो कि ग्लूटेन के फॉर्म में होता है। कौन से प्रोटीन? ग्लूटेन प्रोटीन। एक डेढ़ से दो परसेंट फैट और ढाई परसेंट सेलुलोज फाइबर, साथ साथ दो से तीन परसेंट शुगर और उसके बाद मिनरल मैटर्स भी पाए जाते हैं डेढ़ से दो परसेंट। उसके बाद इसका जो इंडस्ट्री में इंडस्ट्रीज में कुछ यूज है, जैसे कि स्टार्च बनाने के लिए, ग्लूटेन प्रोटीन निकालने के लिए, माल्ट बनाने के लिए, उसके साथ साथ और कई प्रोटीन बनाए जाते हैं इससे। ओके, तो आगे हम लोग देखते हैं। हाँ तो स्टूडेंट्स, जैसा कि इसमें हम लोग अब स्पीसीज के बारे में देखें तो पहले दो तरीके की स्पीसीज होती हैं। एक हेक्साप्लॉइड स्पीसीज जिसका chromosome number two N forty two के बराबर होता है। इसमें दो प्रकार की स्पीसीज पाई जाती हैं। पहले ट्रिटिकम एस्टिवम जो मेन गेहूं होता है और दूसरा जो होता है वह होता है ट्रिटिकम वल्गेयर। पहला जो ट्रिटिकम एस्टिवम है वह सत्तासी परसेंट एरिया हमारे भारत के अंतर्गत कवर करता है, मतलब सत्तासी परसेंट एरिया पर उगाया जाता है। उसके साथ इसको कॉमनली रूप से मैक्सिकन ड्वार्फ wheat कहते हैं, मतलब कि मैक्सिको का बौना गेहूं। इसका और जो है यह ब्रेड wheat भी कहा जाता है, मतलब इस रोट इस wheat से ब्रेड बनाया जाता है, मतलब रोटी बनाने का काम आता है। यह नॉर्मन ई बोरलाग के द्वारा मैक्सिको में सबसे पहले इवाल्व कराया गया था। ये था हमारा ट्रिटिकम एस्टिवम के बारे में। अगला जो है वह है ट्रिटिकम वल्गेयर। ट्रिटिकम वल्गेयर भी ब्रेड बनाने के ही काम में आता है, मतलब इसको ब्रेड wheat ही कहते हैं। और लेकिन इसकी जो एक करेक्टर है यह क्या है, यह ड्रेन फेड कंडीशन, मतलब सूखे कंडीशन में भी अच्छे से उगाया जा सकता है। कुछ इसकी जो वेराइटीज़ हैं वो जैसे कि सी तेरह, सी तीन सौ छः, के पैंसठ, के अड़सठ इत्यादि, ये सभी कुछ वेराइटीज़ इसकी हैं जो कि हम लोग के यहाँ उगाई जाती हैं। अगला इसमें जो है इसे इंग्लिश wheat या फिर अंग्रेजी गेहूं के नाम से जाना जाता है। फिर अगली जो वैरायटीज़ हैं वो टेट्राप्लॉइड स्पीसीज के अंतर्गत, मतलब chromosome number two and twenty eight के बराबर होता है। इसमें जो पहली स्पीसीज है वो है Triticum ड्रमम durum, trip Triticum durum D U R U M. यह पूरे भारत के 12 परसेंट एरिया में उगाई जाती है। इसके जो करेक्टर्स कुछ मेनली हैं वह क्या है, यह माइक्रोनी wheat के नाम से जाना जाता है, मतलब इस गेहूं का यूज माइक्रोनी बनाने के काम में आता है। जैसा कि आप सभी जानते होंगे माइक्रोनी क्या है। नॉर्मली आज के ज़माने में ये फास्ट फूड बहुत ज़्यादा यूज में आ रहा है, हम लोग के बहुत लोग इसका यूज कर रहे हैं। इसे माइक्रोनी wheat के नाम से जाना जाता है। यह बहुत ही ओल्ड और बेस्ट वेराइटीज है। यह ड्राउट रेजिस्टेंस और जहाँ पर पानी बहुत कम मात्रा में होती है वहाँ पर भी उगाया जा सकता है। सूखे कंडीशन, सूखे को भी सहने में सक्षम होती है। यह आ, कुछ और चीज़ें बनाने के काम में आती है, जैसे कि सेमिया, स्पैगेटी और स्मोलिना, सूजी। सूजी को बनाने में काम आता है। जो सूजी हम लोग जानते हैं, मतलब हलवा बनाने का कार्य आता है, तो उसका उसे भी इसी गेहूं से बनाया जाता है। कुछ इसकी वैरायटी जो हैं वो जैसे मालविका, एच डी पैंतालीस तीस, जयराज, मघ मेघदूत, और यह भारत का दूसरा सबसे महत्वपूर्ण गेहूं है, उगाया जाता है जो कि हमारे भारत।
तो स्टूडेंट जो दूसरा स्पीसीज इसका है ट्रिटिकम डाइकोकम, इसको इमर wheat के नाम से जाना जाता है और यह साउथ इंडियन के पार्ट्स में कुछ उगाए जाते हैं। तो स्टूडेंट जो अगला डिप्लॉयड स्पीसीज के अंतर्गत आता है वो है ट्रिटिकम स्फेरोकोकम और ट्रिटिकम मोनोकोकम। तो आगे हम लोग देखते हैं इसके एरिया और प्रोडक्शन के बारे में कि ये कितने एरिया में खेती किया जाता है, कितना इसका मतलब कि विस्तृत है, कहाँ कहाँ पर किया जाता है, किस किस देश में, किस किस राज्य में, और उसके बाद इसका क्या क्या प्रोडक्शन है कहाँ कहाँ पर। तो चलिए पहले सबसे पहले देखते हैं कि यह विश्व में सबसे ज़्यादा भोज खाद्य फसलों में उगाई जाने वाली फसल है। जैसे कि सबसे पहला जो होता है वह चावल होता है कि विश्व में सबसे ज़्यादा चावल उगाया जाता है और चावल की खेती की जाती है। और दूसरे नंबर पर जो है वह है विश्व में सबसे ज़्यादा गेहूं की उपज की जाती है और गेहूं ही उगाया जाता है। तो आगे देखें कि यह किस किस देशों में सबसे ज़्यादा उगाया जाता है। तो सबसे पहले जो मेजर प्रोड्यूसिंग कंट्री है वह चाइना सबसे पहले, दूसरा है इंडिया, तीसरा है यूएसए मतलब अमेरिका, और चौथा है रसिया, रशियन फेडरेशन रूस, और पांचवा ऑस्ट्रेलिया। इसी हिसाब से अन्य देश में भी गेहूं का प्रोडक्शन किया जाता है। क्यों? क्योंकि गेहूं विश्व में सबसे ज़्यादा खाई जाने वाली फसल के अंतर्गत आती है। अगर हम भारत की बात करें तो भारत में कुछ राज्य हैं जैसे कि उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और बिहार के अंतर्गत प्रोडक्शन किया जाता है। लेकिन भारत में सबसे ज़्यादा गेहूं प्रोड्यूस पंजाब के अंतर्गत होती है, मतलब कि यहाँ की प्रोडक्शन क्षमता ज़्यादा है। भारत में उत्तर प्रदेश में भले इसकी एरिया ज़्यादा हो लेकिन प्रोडक्शन पंजाब की ही ज़्यादा होती है। लेकिन यहाँ पर जैसे कुछ बुक्स के आधार पर देखें तो बिहार को हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी के रूप से माना जाता है। तो स्टूडेंट्स जैसा कि अब हम इसके बाद wheat के बोटेनिकल डिस्क्रिप्शन मतलब कि जो जैविक डिस्क्रिप्शन उसके बारे में क्या-क्या होता है, उसकी रूट कैसी है, लीफ कैसी है, इन सभी के बारे में जानकारी लेते हैं। आइए देखते हैं क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं इसके रूट सिस्टम के बारे में। तो इसकी जो रूट सिस्टम होती है यह प्राइमरी रूट सिस्टम होती है, मतलब कि टेम्पोरेरी, ये झखड़ा जड़ के जैसा होता है, मतलब कि जो इसकी जड़ होती हैं बिल्कुल फैली हुई होती हैं। इसे फाइब्रस रूट सिस्टम में भी आता है इसका। उसके आगे जैसा ही इसके बाद आप बात देखें तो इसकी जो सेकेंड मतलब कि दो प्रकार की रूट्स होती हैं, एक प्राइमरी रूट्स और इसकी दूसरी सेकेंडरी रूट्स। तो स्टार्टिंग समय में जो रूट रहती है वो सिर्फ न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करती है और यंग सीडलिंग्स को बढ़ाती है, लेकिन बाद में जो सेकेंडरी रूट्स होती हैं वह बड़े होती हैं और उस पूरे मतलब कि क्रॉप को अच्छे से प्रोग्रेस करने में, मैच्योरिटी बन लाने में अच्छे से हेल्प करती हैं और मिट्टी को पकड़ के खड़ा रहने में भी मदद करती हैं। ये सेकेंडरी रूट्स कब स्टार्ट होती हैं? बीस इक्कीस से पच्चीस दिनों के बाद, जब क्राउन रूट इनिशिएशन होता है, मतलब सी आर आई स्टेज कहा जाता है। इस समय गेहूं को पानी की भी बहुत ही आवश्यकता होती है मेन। अगर इस समय गेहूं को पानी नहीं मिला, मॉइस्चर नहीं मिला, तो गेहूं की उपज नहीं होगी। तो सी आर आई स्टेज में ही यह सेकेंडरी रूट्स का बनता है, जिसे हम लोग सेकेंडरी रूट सिस्टम या परमानेंट रूट सिस्टम कहते हैं। प्राइमरी रूट सिस्टम जो था वो क्या था, वो नॉर्मली स्टार्टिंग में जो भी प्लांट्स का रूट सिस्टम था उस हिसाब से काम करता है, मतलब कि सिर्फ न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करना, वाटर एब्जॉर्ब करना, जिससे कि वो जो यंग सीडलिंग है, जो छोटा गेहूं का पौधा निकल रहा है, वो अच्छे से तैयार हो सके। तो अगला जो है सेकेंडरी रूट सिस्टम, ये जो था सी आर आई स्टेज के बाद यह तैयार होता है और यह प्लांट को अच्छे से वहाँ पर मजबूती से खड़े होने में मदद करता है और उसके बाद उसे अच्छे से तैयार होकर एक एडल्ट मैच्योर होने में मदद करता है। तो जैसा कि देख सकते हैं हम लोग कि थोड़ा सा फिगर में आप देख लीजिए कि अगर फोर फोर लीफ स्टेज है, चार पत्तों का स्टेज है, तो उसमें ये सीड है, तो उस समय जो सीड रूट निकला है इसे हम लोग प्राइमरी रूट कहेंगे। और ऊपर देखिए वो जो क्राउन रूट दिख रहा है ये वो क्राउन रूट कहलाता है, क्राउन रूट इनिशिएशन, वही बढ़ता है तो बाद में सेकेंडरी रूट तैयार होता है। ओके, तो ये जो पहला वाला था इसे नीचे वाला जो है ये प्राइमरी रूट और दूसरा वाला सेकेंडरी रूट। तो स्टूडेंट्स हम अब देखते हैं इसके रूट के बारे में हमने देखा, अब हम देखते हैं इसके स्टेम के बारे में। तो गेहूं का जो स्टेम होता है, तना होता है, यह बिल्कुल ही गोला और सिलेंड्रिकल होता है, मतलब बेलनाकार होता है। इसमें स्टेम में जो इन्फ्लोरेसेंस लगता है, मतलब जो फूल का तरीका लगता है, उसे हम लोग कल्म कहते हैं। और इसकी जो पत्तियों के बारे में हम लोग देखें तो पत्तियां बिल्कुल लंबी केले आकार की, मतलब कि जो एकदम लंबी वाली लंबी सिरा विन्यास वाली होती हैं। इसमें पैरेलल वेनेशन पाया जाता है, मतलब समांतर समांतर वेन पाई जाती हैं, समांतर सिराएँ पाई जाती हैं। और उसके बाद यह लीफ डायरेक्ट पूरा स्टेम से ही डायरेक्ट निकलती है, इसमें कोई भी मतलब कि पेटियोल जैसा कुछ भी नहीं होता। इसमें मेन वेन होती है और उसके बाद साथ में पैरेलल समांतर सिरा सिरा विन्यास लगा होता है। तो जैसा कि आप फिगर में देख सकते हैं, यहाँ पर जो है ये पहला फिगर जो है इसमें रूट्स दिखाए जा रहे हैं, उसके साथ साथ जो लिप्स दिखाई जा रही हैं, लिप्स देखिए डायरेक्ट लगा हुआ, लंबी लंबी लिप्स हैं, स्टेम तना है। उसके बाद ऊपर जो है उसे पूरे फूल जो मतलब कि बालियाँ लेती हैं, उस बाल बालिया को स्पाइक कहते हैं और उसमें जो छोटे छोटे कांटे जैसे निकले होते हैं उसे ऑन कहते हैं और बीच में जो फूल जैसा होता है उसे ग्लूम कहते हैं। अब उसके बाद हम लोग देखा जाए फूल के बारे में तो इसे रेंचिस, उसके बाद लोअर ग्लूम, इस तरीके से फूल में एक एक बीज लगते हैं, जैसा कि दूसरा फिगर में आप लोग देख सकते हैं। इस तरीके से एक एक बीज हर एक गोले वाले स्ट्रक्चर में एक एक बीज लगता है। तो आगे देखें हम लोग जैसा कि इसके इन्फ्लोरेसेंस के बारे में, तो इसके इन्फ्लोरेसेंस में जो ऊपर वाला पोर्शन लगता है जिसे हम लोग बाली कहते हैं या फिर तो उसका हेड कहते हैं, तो उसको बोटेनिकल लैंग्वेज में मतलब कि साइंस की भाषा में स्पाइक कहा जाता है। यह मध्य में जिग जैग मतलब कि टेढ़ा मेढ़ा आकृति होता है जो कि रेचिस से जुड़ा होता है। उसके बाद इस पर फूल के छोटे छोटे फ्लोरेट्स लगते हैं, क्या छोटे छोटे फ्लोरेट्स लगते हैं, और ये जो फ्लोरेट्स लगते हैं वह एक एक इस तरफ से एक उस तरफ से लगता है, जिसमें कि अब हम लोग देखते हैं इसके सॉयल और क्लाइमेट कंडीशन के बारे में। तो सॉयल जैसा देख सकते हैं कि व्हील wheat जो है मतलब गेहूं जो है अनेक प्रकार के सॉयल में उगाया जा सकता है। लाइट सॉयल में भी, हल्के सॉयल में भी और भारी भूमि में भी उगाया जा सकता है। लेकिन हाँ, ये जो जिसमें उगाया जाना चाहिए वो ड्रेनेज की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए, पानी निकास की सुविधा अच्छी होनी चाहिए। लेकिन काले से काले सॉयल अच्छे इसके लिए होते हैं। और इसकी जो पीएच होता है साढ़े पाँच से सात के अंदर होना चाहिए। कुछ सॉयल की भूमियाँ जैसे कि alluvial soil, loamy soil, sandy soil, loam soil, मतलब दोमट मृदा, लोम सॉयल, उसके बाद क्या कहते हैं बालुकट मृदा, ये सभी सॉयल की पानी रखने की क्षमता इसमें अच्छी होती है और ड्रेनेज की क्षमता भी इसमें अच्छी होती है, इसलिए यह गेहूं के लिए बहुत अच्छी मृदा कही जाती हैं। अब क्लाइमेट के बारे में बात करें तो क्लाइमेट इसके लिए ठंडा होना चाहिए, इसके उगते समय ठंडा होना चाहिए, मीडियम टेम्परेचर होना चाहिए। ड्राट कंडीशन में बहुत अच्छे से नहीं हो पाता, लेकिन कभी-कभी कुछ वैरायटी ड्राट कंडीशन में भी हो सकती हैं। बहुत ज़्यादा सॉइल मॉइस्चर भी नहीं होना चाहिए, लेकिन सॉइल मॉइस्चर कमी बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके जर्मिनेशन के लिए 20 से 25 डिग्री सेल्सियस की टेम्परेचर होना चाहिए। और टिलरिंग मतलब उसमें कल, टिलर्स निकलने के लिए, कई डाल निकलने के लिए 15 से 20 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर होना चाहिए। और इसके पकने के लिए थोड़ी सी गर्मी मतलब 23 से 25 डिग्री का टेम्परेचर ज़रूरी होता है। आगे हम लोग देखें तो इसके लिए पानी की ज़रूरत 25 से लेकर के 150 सेंटीमीटर पानी सालाना ज़रूरत होती है। आगे हम लोग बात करें इसके सीड बेड प्रिपरेशन के लिए, तो सीड बेड प्रिपरेशन में सबसे पहले हम लोग को इसके लिए बहुत ही अच्छा गुड और यूनिफॉर्म जर्मिनेशन के लिए अच्छे से सीड बेड तैयार करना होता है। जुताई के लिए 15 से 20 सेंटीमीटर गहरा जुताई करनी चाहिए। 2 से 3 हैरविंग कर सकते हैं। सारे घास को निकाल के फेंक देना चाहिए, ज़मीन को बराबर कर देना चाहिए और 10 से 15 ton farm yard farm yard manure मतलब कि कंपोस्ट का जो कंपोस्ट ऑर्गेनिक खाद होता है उसको अंतिम जुताई के समय ही डालकर जुताई कर देना चाहिए, जिससे क्या होता है कि सीड बेड बिल्कुल अच्छा से तैयार हो जाता है। आगे बात करें हम लोग इसके सीड्स मतलब कि बीज कितने क्या-क्या होते हैं, उसके बाद इसकी बुवाई कैसे की जाती है। तो सबसे पहले सर्टिफाइड सीड का उपयोग करना चाहिए। सीड को ट्रीटमेंट करना चाहिए थेरम से, एग्रोसन से और कई केमिकल्स आते हैं। कुछ बायो बायो फर्टिलाइजर्स जैसे कि एजोबैक्टर और पीएसबी, ये कुछ है बायो फर्टिलाइजर्स हैं। इसको 250 ग्राम प्रति 10 किलो सीड्स को इसको ट्रीट करना चाहिए। साथ में इसकी बुआई के लिए इरि, पहले इरिगेशन करना चाहिए। फर्स्ट फोर्टनाइट ऑफ नवंबर में बुआई की जाती है, मतलब कि स्टार्टिंग नवंबर में, या फिर तो जहाँ पर पानी नहीं है, रेनफेड सूखा कंडीशन, वो उस समय अक्टूबर के आधे आधे अक्टूबर के समय ही बुआई कर दी जाती है। पंद्रह नवंबर के बाद यदि लेट होता है तो इसमें यील्ड का रिडक्शन हो सकता है, मतलब कि 25 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक की यील्ड में, उपज में कमी आती है अगर हम लोग 15 नवंबर के बाद बुआई करते हैं तो। लेकिन यदि हम लोग उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर कुछ धान का जो मतलब अगर कोई धान की खेती किया है तो उनका पहले से ही लेट हो जाता है, तो उनमें जो यील्ड होता है वो कमी हो जाती है ऑटोमेटिक, 25 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक की कमी आ जाती है, इसमें देखने को मिलती है। अब बात करें इसके सीड रेट की, मतलब कितना सीड बोआना चाहिए, तो सीड रेट अगर समय से बोया जा रहा है गेहूं और इरिगेटेड कंडीशन है तो उस समय 100 से 125 किलो प्रति हेक्टेयर तक की ज़रूरत पड़ती है। अगर लेट हम लोग बो रहे हैं और इरिगेटेड कंडीशन है, मतलब कि सिंचाई की व्यवस्था उपलब्ध है, तो 125 से 150 किलो प्रति हेक्टेयर तक की बीज बोया जाता है। अगर सूखा कंडीशन है तो 75 से 100 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की सीड से बुआई करनी चाहिए इस रेट से। स्पेसिंग की बात करें, मतलब दूरी की, तो रो रो से रो, मतलब पंक्ति से पंक्ति की दूरी साढ़े बाईस सेंटीमीटर सही समय पे बोया जाना चाहिए और 18 सेंटीमीटर अगर लेट बोया जा रहा है तो कम से कम 20 से 22 लाख पौधे एक हेक्टेयर में मेंटेन होने चाहिए अच्छी यील्ड के लिए। आगे बात करें drilling is ideal method of sowing, इसे सीड ड्रिल से बोना सबसे अच्छी विधि मानी जाती है। लेकिन और बोने की विधियों में हम लोग ब्रॉडकास्टिंग से भी बोते हैं, कुछ और तरीके से होते हैं, लेकिन सबसे बेस्ट विधि जो है वो है ड्रिलिंग मेथड। अगला है जो शेड्यूल ऑफ इरिगेशन, इसकी सिंचाई कब कब करनी चाहिए। तो सिंचाई के लिए इसमें मेन पांच क्रिटिकल कंडीशंस आते हैं, क्रिटिकल स्टेज आते हैं, जो कि सबसे पहला क्रिटिकल स्टेज है क्राउन रूट इनिशिएशन, जो 20 से 25 दिन के अंतर्गत, 20 से 25 दिन बुआई के बाद, टिलरिंग 40 से 45 दिन, लेट ज्वाइन स्टेज पचहत्तर सत्तर से पचहत्तर दिन और फ्लावरिंग स्टेज 90 से पंचानवे दिन और डफ स्टेज 100 से 115 दिन की बुआई पर आना चाहिए। तो ये कुल पांच स्टेज है जिस क्रिटिकल स्टेज जिसमें पानी की आवश्यकता होती है। लेकिन अगर कंडीशन हमारे पास एडवर्स है, हमारे पास पानी सिर्फ दो हो, दो पानी दो सिंचाई की व्यवस्था हो, तो सिर्फ हम लोग सी आर आई स्टेज पर ज़रूरी देना है, उसके बाद फ्लावरिंग स्टेज पर। और उससे भी अगर ख़राब कंडीशन है कि एक ही सिंचाई की व्यवस्था उपलब्ध हो तो हमें उसे सी आर आई स्टेज पर देना चाहिए, मतलब क्राउन रूट इनिशिएशन स्टेज पर उस सिंचाई को देना चाहिए, जिससे कि हमारी फसल अच्छे से उग सके। अगर हम लोग वैरायटीज़ के इसके बारे में बात करें तो अगर इरिगेटेड कंडीशन है, सिंचाई वाली कंडीशन है, तो अगर समय से बोया जा रहा है तो हम लोग बो सकते हैं एन आई ए डब्ल्यू तीन सौ एक, एन आई ए डब्ल्यू नौ सौ एक, उसके बाद एन आई ए डब्ल्यू दो सौ पंचानवे। अगर लेट है तो निफेड थर्टी फोर, ए के डब ए के ए डब्ल्यू बयालीस छब्बीस और रेनफेड कंडीशन है, मतलब सूखा वाला कंडीशन है, तो एन आई डी डब्ल्यू पंचवती के नाम से आता है पंद्रह और ए के डी डब्ल्यू दो दो नौ नौ सात सोलह। अनेक प्रकार की वैरायटीज़ आप लोग और पीडीएफ से पढ़ा सकते हैं। वैसे हमने लिंक में एक पीडीएफ मतलब कि wheat cultivation का डाल दिया है, उसमें और अच्छी अच्छी वैरायटीज़ हैं, उसके बारे में आप लोग पढ़ सकते हैं पीडीएफ से लिंक डाउनलोड करके।
आगे हम लोग इसके न्यूट्रिशनल मैनेजमेंट मतलब खाद के बारे में बात करें तो खाद के बारे में देने के लिए 10 से 15 क्विंट 10 से 15 टन प्रति हेक्टेयर फार्म यार्ड मैन्यूर डालना चाहिए, मतलब कंपोस्ट डाला जाना चाहिए। उसके बाद इसमें जो एन पी के मतलब नाइट्रोजन फास्फोरस पोटेशियम है वह 120, 60 और 60 के एवरेज में देना चाहिए। अगर टाइमली सो कर रहे हैं तो इरिगेटेड कंडीशन में लेट सो कर रहे हैं तो 80 40 20 के हिसाब से देना चाहिए प्रति हेक्टेयर। और रेनफेड कंडीशन सूखे कंडीशन है तो उसमें 40 नाइट्रोजन और 20 फास्फोरस देना चाहिए, उसमें पोटेशियम की ज़रूरत नहीं होती सूखे वाले कंडीशन में। और जो इसमें कुछ बातें हैं, जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन को आधे भाग में देना चाहिए, आधा भाग नाइट्रोजन का और पूरा भाग फास्फोरस और पोटेशियम का बुआई के समय ही दे देना चाहिए। लेकिन जो आधा भाग नाइट्रोजन का है वह पहला, पहली सिंचाई 18 से 21 दिन बाद बुआई के हम लोग को देना चाहिए नाइट्रोजन का आधा भाग। आगे हम लोग बात करें तो इसके हार्वेस्टिंग और यील्ड की, मतलब कि इसकी कटाई कैसे करनी है और इसकी उपज क्या है। तो आ, सबसे पहले उसके साइंस ऑफ मैच्योरिटी, मतलब मैच्योर कैसे हो गया इसका कैसे पता कराएंगे। तो सबसे पहले जो प्लांट है पूरा येलो में सूख जाएगा, मतलब पूरा सूख जाएगा और प्लांट येलो रूप में, येलो मतलब पीला रंग में परिवर्तित हो जाएगा। उसके बाद जो वो मतलब कि इसकी कटाई का स्टेज होता है, कम से कम इसके स्पाइक्स में मतलब बालियों में 80% स्पाइक्स सभी पक गए हों तो उसके बाद ही हम लोग को वो इसका कटाई करना है। और 20% ग्रेन में मॉइस्चर होना चाहिए, पानी की मात्रा 20% होनी चाहिए ग्रेन में। आगे हम लोग इसके यील्ड की बात करें तो अगर सूखा कंडीशन है तो 12 से 14 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की उपज होती है। अगर सिंचाई की कंडीशन है तो 40 से 45 क्विंटल प्रति हेक्टेयर होती है और सिंचाई में अगर लेट सोन है तो 35 से 40 क्विंटल की उपज होती है। आगे वीड मैनेजमेंट की बात करें मतलब खरपतवार की, तो इसमें सबसे ज़्यादा फेलारिस माइनर जिसे गेहूं का मामा कहते हैं, इसे ट्रिब्यूनल या डोसानेक्स से कंट्रोल कर सकते हैं और कुछ प्रकार के केमिकल से ये कंट्रोल किया जा सकता है। तो आप नॉर्मली किसी भी प्रकार के केमिकल से इसे कंट्रोल कर सकते हैं जो कि इसके लिए प्री डिस्क्राइब्ड है। और आगे देखा जाए डिजीज़ के बारे में तो इसमें कुछ डिजीज़ लगते हैं जैसे कि rust, brown rust, leaf rust, stripe rust, yellow rust, rust नामक डिजीज इसमें बहुत ज़्यादा लगती है। कुछ loose smut, kernel bunt, powdery mildew, कुछ प्रकार ये सब अनेक प्रकार के डिजीज़, ज़्यादातर इसमें फंगल डिजीज़ ही लगते हैं। लेकिन अगर हम लोग इसके फंगल रेसिस्टेंट वैरायटी का ग्रो करें या फिर तो पहले से सीड को फंगल फंगिसाइड से ट्रीट कर दें तो इन सभी रोगों से छुटकारा पाया जा सकता है। आगे बात करें हम लोग इसमें जो कुछ इंसेक्ट पेस्ट लगते हैं वो है टर्माइट, पिंक बोरर, एफिड और रोडेंट्स, मतलब चूहे और मक्खियाँ, उसके साथ साथ दीमक, ये सभी इंसेक्ट पेस्ट लगते हैं।